जय शिव शंकर। धर्म शास्त्रों में कहा जाता है कि भगवान शिव को प्रसन्न करना सबसे आसान है। शिव जी अपने भक्तों से जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं, इसलिए उन्हें भोलेनाथ कहा जाता है। सोमवार का दिन भगवान शिव को समर्पित है। सोमवार को शिवलिंग का अभिषेक करना, शिवलिंग पर जल चढ़ाना, शिव जी की विधि विधान से पूजा करना भक्तों की हर मुराद पूरी कर देता है। माना जाता है कि भगवान शिव तो केवल जल चढ़ाने से ही प्रसन्न हो जाते हैं। बस इसके लिए शिवलिंग पर जल चढ़ाते समय कुछ नियमों का पालन करना होता है, वरना गलत तरीके से शिवलिंग पर जल चढ़ाने से शिवजी नाराज भी हो सकते हैं। तो दोस्तों, पूरे तरीके सुन के जाना है और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। शिवलिंग पर जल चढ़ाने के नियम। शिवलिंग पर जल चढ़ाते समय ध्यान रखें कि आपका मुख पूर्व दिशा में नहीं हो, क्योंकि पूर्व दिशा को ही भगवान शिव का मुख्य द्वार माना गया है। ऐसे में पूर्व दिशा की ओर मुख करके जल चढ़ाने से शिव के द्वार में अवरोध पैदा होता है, इससे शिव जी नाराज हो सकते हैं। इसी तरह शिवलिंग पर जल चढ़ाते समय व्यक्ति का मुख उत्तर और पश्चिम दिशा में भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि इन दिशाओं में भगवान शिव का कंधा और पीठ होती है। लिहाजा इन दिशाओं की ओर मुख करके जल चढ़ाने से उसका पूरा फल नहीं मिलता है। लिहाजा शिवलिंग पर जल चढ़ाते समय दक्षिण दिशा की ओर मुख रहना सबसे अच्छा माना गया है। ऐसा करने से जल अभिषेक का पूरा फल मिलता है। शिवजी प्रसन्न होंगे और आपकी हर मुराद पूरी होगी। शिवलिंग पर जल हमेशा तांबे या पीतल के पात्र से चढ़ाए। चांदी के पात्र से भी जल चढ़ाना शुभ है, लेकिन स्टील के लोटे या पात्र से कभी भी जल ना चढ़ाए। स्टील या लोहा पर शनि राहु का प्रभाव होता है, जो आपको अशुभ फल देता है। शिवलिंग पर जल चढ़ाते समय ध्यान रखें कि जल्दी से जल ना चढ़ाए, बल्कि एक छोटी धारा बनाकर जल चढ़ाए और इस दौरान ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते रहे। तो दोस्तों, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी? और आपको अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। भगवान भोलेनाथ आपकी हर इच्छा पूरी करेंगे। जय भोलेनाथ।